तो हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Google Hindi input, जो कि लैपटॉप या डेस्कटॉप में आप अगर यूज़ कर रहे हैं और आपको समस्या आ रही है कि इसके अंदर पूर्ण विराम कैसे लगाए, तो इस समस्या का समाधान इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले आप लोगों को मैं बता दूँ कि जो Google Hindi input का जो यहाँ पर जो लैंग्वेज है वो हिंदी सेलेक्ट कर लें। इसके बाद में आपका जो Google Hindi input का जो एक तरह से टॉन्गल होता है, पहले सबसे पहले आप अपना जो Google Hindi input है वो सेलेक्ट कर लें। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको नहीं दिखाई रहा होगा, जैसे कि मैंने एक वर्ड की फ़ाइल खोल ली है जहाँ पर मैं यहाँ टाइप कर रहा हूँ कुछ भी, तो यहाँ पर इस तरह से आपको ये सारा मेनू मिल जाएगा जो कि अलग से होता है और जिसे आप ड्रैग करके आगे पीछे इधर उधर कर सकते हैं। और इसमें ये आपको पूर्ण विराम जो लगाना होता है, जो एक तरह से आप सोचते हैं कि मैं कहाँ से लगाऊँ, तो ये समस्या मेरे साथ ही नहीं सबके साथ में है और मैंने इस समस्या का समाधान ढूंढ लिया तो आप लोगों को ज़रूर बताऊंगा। यहाँ पर सेटिंग पर जाएंगे और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप लोगों के मैनेज मैक्रोज, ये इस तरह का यहाँ पर फंक्शन है जहाँ पर आप यहाँ पर मैक्रो टारगेट है वो आप लिख सकते हैं और मैक्रो टेक्स्ट वहाँ पर लिख सकते हैं और इस तरह से यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर ऑलरेडी ऐड कर रखा है और यहाँ पर कुछ लोगों ने बताया कि आई शिफ्ट के साथ में आई दबाने से पूर्ण विराम आ जाता है, पर ऐसा मेरे साथ नहीं हुआ। तो मैंने इसे क्या किया कि यहाँ पर पेस्ट करने के लिए मैंने ऑनलाइन किसी भी पेज को खोल लिया। जैसे कि यहाँ पर ये मेरी वेबसाइट है आयुर्वेद हिंदी डॉट कॉम, इस पर जाकर आप जैसे यहाँ पर मैंने पूर्ण विराम कहीं से भी कॉपी कर लिया और इसे कॉपी करने के बाद में आप सीधा उस जगह पर जाकर पेस्ट कर दीजिए। मैंने ये पहले कर लिया है इसलिए हो सकता है ये वापस ना ले, same to same macro target है इसलिए तो मैं इसे सेव कर रहा हूँ। तो ये सेव नहीं हो रहा है, तो आप इस तरह से एक को सेव कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आसानी से हो जाएगा। और आप चाहें तो इन मेनूज़ को वापस रिमूव भी कर सकते हो यहाँ से, और जस्ट लाइक यहाँ से मैंने रिमूव कर दिया और ये सेव कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कि ये सारी चीज़ें मैंने बहुत ही इजी वे में कर ली है। और यहाँ पर भी अगर देखें तो इन शॉर्टकट, जैसे कि मैंने शॉर्टकट पीवी डाला था, पूर्ण विराम का पीवी डाला था, तो पीवी डालते ही यहाँ पर ऊपर की तरफ वो सिंबल है या टारगेट है अपना जो जिस पर अपन जाना चाहते हैं वो आ जाएगा। तो इस तरह से आप इस चीज़ को आसानी से कर सकते हैं। यहीं पर अगर ऑनलाइन में भी अगर देखते हैं तो आपको लैंग्वेज जो है वो हिंदी सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर पीवी लिखने के बाद में अगर नहीं आता है तो हिंदी लैंग्वेज को सेलेक्ट करें यहाँ से, और फिर इसके बाद में यहाँ पर पीवी टाइप करेंगे तो आसानी से ये चीज़ टाइप हो जाएगी। और ये टाइपिंग के लिए काफ़ी इजी है, जो कि हिंदी ब्लॉगर है और कुछ भी टाइप करना चाहते हैं अगर आप अपने किसी भी लेटर को, पेपर को, तो ये चीज़ें कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।